Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको आठ Kali ka plazo कट करना बताऊंगी जो बहुत ही इजी है। इसका मेजरमेंट मेरा इस प्रकार है। लंबाई मेरी फोर्टी है, प्लस मैं दो इंच करूंगी बेल्ट का, एक इंच मेरा नीचे मोड़ने का, तो मेरे जो plazo की लंबाई है वो फोर्टी थ्री इंच हो जाएगी। मैं आठ Kali का बनाऊंगी। हिप मेरी फोर्टी एट है, तो फोर्टी एट में मैं प्लस आठ इंच करूंगी, तो इतना मेरा टोटल आ गया आपका फिफ्टी सिक्स। फिफ्टी सिक्स को मैं आठ से डिवाइड कर दूंगी तो मेरा जो आ, निकल के आएगा वो सात इंच आएगा। तो मेरा ये साढ़े पाँच मीटर मतलब कपड़ा था, तो इसमें मैंने पहले कुर्ती निकाली है, इसकी वीडियो मैं डाल चुकी हूँ और अब मैं plazo की डाल रही हूँ। तो ये मेरा डबल फोल्ड है, इसको मैंने एक बार और फोल्ड किया, यानी चार बार फोल्ड किया, तो चार कली मेरी इधर से निकलेंगी और चार कली मेरी दूसरी साइड से। तो मैं कपड़े पे बताऊंगी आपको, आपको अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए मैंने कपड़े की डबल तह लगाई है इस तरह से। यहाँ पर मैंने कपड़े की चार तह कर दी हैं। फ्रेंड्स थोड़ा इसमें समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन मैं कोशिश करूँगी आपको समझाने की। फ्रेंड्स इसमें हम ऊपर का नेफे का नहीं लेंगे, वो मैं अलग से मेरे पास कपड़ा है उसमें ही करूँगी। तो आप इसकी पूरी टोटल लंबाई ही लेंगे जितना मुझे नीचे मोड़ने का है, उसको मैं प्लस करके इसकी लंबाई का निशान लगाऊंगी, क्योंकि इसमें आसन बाद में कटता है। तो मैंने ये सात इंच इधर से लगाया, ठीक है, और उसका अपोजिट साइड सात इंच दूसरी तरफ लगाया। इंची टेप को मैंने इस तरह से किया तो चार कली मेरी खुले भाग की तरफ से निकली और चार कली मेरी बंद भाग की तरफ से निकली। तो मैं इसको इस तरह से, फ्रेंड्स ये चिकन का कपड़ा है तो बहुत ही मोटा है तो थोड़ा धीमे कट रहा है, इस तरह से मैंने इसको कट कर दिया। चार कली ये हो गई हैं और चार कली ये हो गई। फ्रेंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, वीडियो को आप पूरा देखेंगे इस तरह से। तो मेरी चार कली हो गई हैं। फ्रेंड जब हम कली जोड़ते हैं तो हम एक कली में एक उरेब और एक सीधा जोड़ते हैं इस तरह से। आप इसमें उल्टे सीधे के इस तरह से कट लगा दीजिए।
सेम यही इस तरह से ही, ये देखिए ऊपर ये यहाँ पर कट। तो आप अपने कपड़े के अकॉर्डिंग देखेंगे उल्टा सीधा आपका कैसे है। इसमें कली जोड़ने के लिए एक कली को लेंगे। अगर आपकी कली उरेब है तो उसमें आप सीधा हिस्सा जोड़ेंगे, अगर आपकी कली सीधी है तो उसमें आप उरेब जोड़ेंगे। इसी तरह से ही आप चार कली एक तरफ जोड़ देंगे और चार कली एक तरफ जोड़ देंगे, तो हमारा टोटल आठ कली हो जाएगी ये। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने इनको जोड़ दिया है। मैंने दोनों पीसों को एक दूसरे के ऊपर रख दिया है। तो चार कली ये हैं और ये चार ये, तो आठों कली को मैंने इसी तरह से ही रख दिया है। अब आपको आसन का निशान लगाना है। तो जो आसन लूँगी मैं वो पंद्रह इंच लूँगी। यहाँ पर मैं एक इंच का निशान लगाऊंगी और इसको हल्की सी शेप इस तरह से, ऊपर से मैं कट नहीं करूँगी, यहाँ से मैं ऊपर की तरफ कट कर दूँगी। ये मेरा कपड़ा है, इसको मैं डबल करके बेल्ट लगाऊंगी जिसमें इलास्टिक डालूंगी। देखिए मैंने इसको इस तरह से कट कर दिया है। जैसे आप सिंपल प्लाजो सिलते हैं सेम इसी तरह से ये इधर और ये ऐसे आसन जोड़ देंगे। इसका आसन जोड़ने के बाद अब आप इसमें इधर से यहाँ से इस तरह से सिलाई लगा देंगे और नीचे मोड़ देंगे। मोड़ने से पहले आप ये ध्यान देंगे कि आपकी कलियां ऊपर नीचे तो नहीं है, तो आप कलियों को एक सार कर देंगे। फ्रेंड्स, आप कितने भी तरीके से काट लें, थोड़ी कलियां छोटी बड़ी आ ही जाती हैं, तो आप इसको कट करके मोड़ेंगे नीचे से। अब इसमें मुझे ऊपर नेफा बनाना है, इसमें मुझे इलास्टिक लगानी है, तो मैं सिंपल तरीके से ही ऐसे ही कपड़े को डबल कर दूंगी। फ्रेंड्स, ये इसी कपड़े का वाइट हिस्सा है, इसमें कढ़ाई नहीं थी, ये प्लेन एक स्ट्रिप दी हुई थी जो मैंने पहले ही कट कर दी थी। इसको मैं वेस्ट नहीं जाने दूंगी और यहाँ पर इसको लगा दूंगी। इससे मेरा नेफा भी तैयार हो जाएगा और चुभेगा भी नहीं, क्योंकि कढ़ाई प्लास्टिक लगेगी इसमें।
इस तरह से मैं इसमें इलास्टिक डालूँगी। इलास्टिक डालने के लिए जैसा मैंने आपको बताया हुआ है, कमर का में जितनी आपकी कमर है उसमें आप पाँच इंच कम करेंगे और अपनी इलास्टिक कट करेंगे और पिन की सहायता से इसको आप डाल देंगे। ये देखिए, इस तरह से आप दोनों इलास्टिक के पकड़ के ऐसे पिन लगाएंगे और आराम आराम से इसको इलास्टिक को पूरे में इस तरह से कर देंगे। फ्रेंड्स, आप इसमें बीच में सिलाई भी लगा सकते हैं, नहीं भी, लेकिन अगर आपको बीच में सिलाई लगानी है तो यहाँ से इन जोड़ों को इस तरह से पहले सिल दीजिए और बीच में सिलाई लगाने के लिए आपको इलास्टिक और कपड़ा दोनों ही थोड़ा खींचना पड़ेगा। यहाँ से ये देखिए, इस तरह से आप खींचते जाएंगे और बीच में सिलाई लगा देंगे। बहुत ही फिनिशिंग के साथ मेरा प्लाजो तैयार हो गया है। आप बताइए आपको कैसा लगा।